नमस्कार, welcome back to our YouTube channel Disha agriculture academy. Dear student, आप सभी के लिए FUNDAMENTALS OF HORTICULTURE की एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास लेके आ चुका हूँ। राजा महेंद्र सिंह विश्वविद्यालय अलीगढ़ वाले विद्यार्थियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। BSc agriculture first semester exam में जो क्वेश्चंस लिए गए हैं वो प्रीवियस ईयर पर आधारित क्वेश्चंस हैं। वीडियो पर जो भी क्वेश्चंस लिए गए हैं बच्चों, इस वीडियो में लगभग हम 50 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो कि वीडियो आपकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप सभी को वीडियो शुरू से लेकर अंत तक पूरा वॉच करना है, वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना है। साथ ही साथ एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। और बता दें आप सभी को, राजा महेंद्र सिंह विश्वविद्यालय अलीगढ़ वाले विद्यार्थियों के WhatsApp group का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। सारे विद्यार्थी WhatsApp group को अवश्य ज्वाइन कर लीजिए। कंटिन्यू करते हैं क्लास को, पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। प्यारे बच्चों, बहुत अच्छा प्रश्न आ चुका है आपके बीच में कि अमरूद में फल का प्रकार क्या है, यानी जो गुआवा है इसमें फल का प्रकार क्या होता है। चार ऑप्शंस गिवन हैं, बेरी, ड्रोप, सोरोसिस या बैलेस्टा। करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट उत्तर बच्चों क्या होगा? बेरी। बेरी यहाँ पे करेक्ट उत्तर हो जाएगा। जो बेरी प्रकार के प्यारे बच्चों जो फल होते हैं उसमें बीज की मात्रा ज़्यादा होती है। क्या मैंने बोला? बेरी प्रकार, जिन फल का प्रकार बेरी है उसमें बीज की मात्रा ज़्यादा होती है। जैसे अमरूद हो गया, साथ ही साथ प्यारे बच्चों हो जाएगा यहाँ पे पपीता हो जाएगा, अमरूद के बाद पपीता हो जाएगा, केला हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना, अंगूर हो जाएगा, है ना। इसके बाद बच्चों स्ट्रॉबेरी हो जाएगा, इसके बाद स्ट्रॉबेरी हो जाएगा, है ना। इसके बाद जैसे आदमी और टमाटर है, मिर्च है, इन सब में फल का प्रकार बच्चों क्या होता है? बेरी होता है, ठीक है ना। ड्रुप की बात करी जाए तो क्या होता है? ड्रुप में बच्चों क्या होता है? पत्थर जैसी हार्ड गुठली पाई जाती है। कैसी? पत्थर जैसी सख्त गुठली पाई जाएगी, जो स्टोन होती है उनमें फल का प्रकार क्या होता है? ड्रुप होता है। जैसे आम में देख लो पत्थर जैसी हार्ड गुठली पाई जाती है बच्चों, बेर में देख सकते हैं आप पत्थर जैसी हार्ड गुठली पाई जाती है। आ, आंवला भी देख लो आप, आंवला भी ड्रुप की कैटेगरी में जाएगा, है ना। तो आम हो गया, आंवला, बेर है, है ना, ये फल किसमें जाते हैं? ड्रोप में जाते हैं। इसी प्रकार बच्चों सोरोसिस में कौन कौन से फल आते हैं? अनानास है, ठीक है, कटहल है और शहतूत है। यानी अनानास, कटहल और शहतूत में जो बच्चे बच्चों फल का प्रकार क्या है? सोरोसिस होता है। जो अनानास है, कटहल है, शहतूत, इसमें फल का प्रकार क्या होता है बच्चों? सोरोसिस होता है। इसी प्रकार बैलेस्टा में कौन कौन से फल आते हैं? अनार आता है। बैलेस्टा में फल, फल का प्रकार किसका है? अनार का। अनार में जो फल का प्रकार वो बैलेस्टा होता है। तो प्यारे बच्चों पहले क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी प्राप्त होती है। सारे क्वेश्चंस को बढ़िया से याद कर लेना और कॉपी पे लिख भी लेना, ठीक है। चलिए भाई, Question number two, move on करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, आंवला का कुल क्या है? यानी प्यारे बच्चों आंवला किस कुल का फल वृक्ष होता है, ठीक है ना। Euphorbiaceae, Rhamnaceae, Tiliaceae या रोजेसी। तो प्यारे बच्चों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Euphorbiaceae. बात की जाए रोजेसी में कौन कौन से आएंगे फल? सेब आता है, नाशपाती आता है, सेब, नाशपाती, लोकाट, सेब, नाशपाती, लोकाट, आड़ू, ठीक है ना। सेब है, नाशपाती, लोकाट, आड़ू, इनकी फैमिली क्या होती है? रोजेसी होती है, ठीक है ना। प्यारे बच्चों हम बात करेंगे फालसा की फैमिली क्या होती है। फालसा की फैमिली क्या होती है? टिलियसी होती है, ठीक है ना। फालसा के साथ साथ जूट की फैमिली भी टिलियसी होती है, ठीक है ना। रहमनेसी की बात करी जाए तो बेर की फैमिली क्या होती है बच्चों? रहमनेसी होती है। यूफॉर्बिएसी की बात करी जाए तो आंवला, आंवला के साथ में जो अंडी होती है उसकी फैमिली भी क्या होती है बच्चों? यूफॉर्बिएसी होती है, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, शानदार। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, फल एवं सब्जियों के उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? यानी फल और सब्जी के उत्पादन में इंडिया का कौन सा स्थान है? तो प्यारे बच्चों प्रथम स्थान पर कौन है? चीन। जो चीन है वो फल और सब्जी के उत्पादन में पहला स्थान रखता है। और भारत के रैंक बच्चों क्या है? इंडिया यानी भारत के रैंक सेकंड रैंक होती है। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। इस प्रश्न का राइट उत्तर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से शीतोष्ण जलवायु का फल है, यानी कौन सा फल है जो शीतोष्ण जलवायु को लाइक करता है? सेब, नाशपाती, लोकाट या सभी। तो प्यारे बच्चों यहाँ पर भी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा चार, सेब, नाशपाती, लोकाट। इसके बाद प्यारे बच्चों आड़ू की फैमिली, आड़ू भी किस कुल में आता है? यानी आड़ू भी कैसी जलवायु चाहिए? इसको भी ठंडी जलवायु चाहिए आड़ू को, ठीक है ना। एप्पल है, पियर है, पीच है, प्लम है। स्ट्रॉबेरी को भी जलवायु कैसी चाहिए? स्ट्रॉबेरी, इसको भी शीतोष्ण जलवायु चाहिए, ठीक है ना। अखरोट, अखरोट और बादाम को भी कैसी जलवायु चाहिए? ठंडी जलवायु चाहिए। तो इन सब फलों को ठंडी जलवायु चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अगर वीडियो बढ़िया लगे तो सारे लोग लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेना। शीतोष्ण फलों का राजा किसे बोलते हैं? ये काफ़ी अच्छा प्रश्न है कि जो शीतोष्ण फल होते हैं उसमें राजा किसे बोलते हैं? सेब, नाशपाती, लोकाट, सभी। तो प्यारे बच्चों सभी करेक्ट हो जाएगा। नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे आंसर हो जाएगा बच्चों सेब। सेब को बोलते हैं शीतोष्ण फलों का राजा, किंग ऑफ टेम्परेट क्लाइमेट। जो टेम्परेट क्लाइमेट का राजा है वो किसे बोलते हैं? शीतोष्ण फलों का राजा सेब को बोलते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, इसके बाद बच्चों क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, माइलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? यहाँ पे आधा माह होना चाहिए। माइलिक अम्ल किस फल में पाया जाता है? सेब, नाशपाती, लोकाट, सभी। तो प्यारे बच्चों इसका भी करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी जो मैलिक अम्ल है वो किसमें पाया जाता है? वो पाया जाता है सेब में। इसके अतिरिक्त कुछ अन्य प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। जैसे हम लोग बात करें, हम लोग बात करें प्यारे बच्चों नींबू में कौन सा अम्ल होता है? नींबू में, तो नींबू में बच्चों कौन सा होता है? सिट्रिक अम्ल होता है। नींबू में कौन सा अम्ल है? सिट्रिक अम्ल होता है नींबू में, ठीक है ना। इसी प्रकार सिरका में कौन सा अम्ल बच्चों होता है? सिरका यानी विनेगर में, इसमें बच्चों होता है एसिटिक अम्ल। जो सिरका है इसमें एसिटिक अम्ल होता है, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इन्हें आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। Question number next, ring budding के द्वारा प्रवर्धन किसमें करते हैं? यानी प्रबंधन लिख गया मेरे बच्चों, यहाँ पे प्रवर्धन होगा, ठीक है ना, प्रवर्धन यानी प्रोपागेशन। रिंग बडिंग के द्वारा प्रवर्धन किस फल में करते हैं बच्चों? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? बेर। बेर में जो प्रवर्धन की विधि है बच्चों क्या होती है? रिंग बडिंग। सेब में जो होती है इनार्चिंग होती है बच्चों। सेब में किसके द्वारा करते हैं? इनार्चिंग के द्वारा प्रवर्धन किसमें करते हैं? सेब में करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटेंडरी किस फल में पाई जाती है? प्यारे बच्चों प्रोटेंडरी क्या होता है? मान लीजिएगा कोई ये पादप है, है ना, इसमें मादा भाग की अपेक्षा अगर नर पहले मैच्योर हो जाए, क्या मैंने कहा? अगर मादा की अपेक्षा नर पहले निकल आए या पहले मैच्योर हो जाए तो इस कंडीशंस को बोलते हैं प्रोटेंडरी। जैसे मक्का, मक्का एक प्रोटेंडरी प्लांट होता है। कैसा प्लांट है मक्का? एक प्रोटेंडरस प्लांट होता है, ठीक है ना। तो प्रोटेंडरी किस फल में पाई जाती है? अखरोट, नारियल, सपोटा, सभी। तो बच्चों यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी सभी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलो भाई, इसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, प्रोटोगाइनी किस फल में पाई जाती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो प्रोटोगाइनी है वो किस फल में पाई जाती है? अंजीर, केला, अनार या सभी। जो प्रोटोगाइनी है वो किस फल में बच्चों पाई जाती है? अंजीर, केला, अनार व सभी। अब यही होता है, अभी मैंने कहा था ये नर भाग है कोई, ये मादा भाग है। इस बार अगर मादा भाग पहले परिपक्व हो जाए, कहने का मतलब जो नर की अपेक्षा मादा पहले परिपक्व हो जाए या पहले निकल आए, तो इस कंडीशंस को बोलते हैं प्रोटोगाइनी। तो प्यारे बच्चों प्रोटोगाइनी अंजीर, केला, अनार इन सभी में देखने को मिलती है। क्या मैंने बोला? प्रोटोगाइनी जो है अंजीर, केला, अनार और बाजरा, इन सब में क्या देखने को मिलती है? प्रोटोगाइनी। अंजीर, केला, अनार और बाजरा में क्या देखने को मिलती है बच्चों? प्रोटोगाइनी। और प्रोटेंड्री किसमें किसमें मिलती है? प्रोटेंड्री किसमें किसमें मिलती है? अखरोट, अखरोट, नारियल, सपोटा और मक्का। अखरोट, नारियल, सपोटा और मक्का में कौन सी दशा पाई जाती है? प्रोटेंड्री।
तो प्यारे बच्चों, ये थी आज की एक शॉर्ट क्लास। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो को जितना आप शेयर करोगे, जितना आप मेरा सपोर्ट करोगे, उतनी ही अच्छे से तैयारी और भी ज़्यादा क्लासेस आपको दी जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ में। नमस्कार, thanks for watching.